बीते सालों में बैंकों में हुए घोटाले के चलते भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंकों पर नियम कड़े कर दिए गए थे। वहीं पंजाब एंड महाराष्ट्र co-operative bank को इन नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया गया है। ऐसे में केंद्रीय बैंक ने इन बैंक के किसी भी प्रकार के व्यापारिक लेन देन पर रोक लगा दी है। RBI द्वारा बैंक पर की गई कार्रवाई के तहत अब इस बैंक के ग्राहकों को अगले 6 महीने तक पैसा निकालने में मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। साथ ही बैंक में कोई नया फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट नहीं खुल पाएगा। इसके अलावा बैंक से अगले 6 महीने तक सेविंग, करंट या अन्य खाते में से 1000 रुपये से अधिक नहीं निकाले जा सकेंगे। वहीं बैंक के किसी भी प्रकार का निवेश करने, फ्रेश डिपॉजिट स्वीकार करने आदि पर भी रोक लगा दी गई है। हालांकि रिजर्व बैंक ने साफ किया है कि PMC bank का लाइसेंस निरस्त नहीं किया गया है। बताया जा रहा है कि RBI अपने निर्देशों में स्थिति को देखकर संशोधन भी कर सकता है। इस पूरे मामले पर पंजाब एंड महाराष्ट्र कोऑपरेटिव के एमडी जॉय थॉमस ने जिम्मेदारी लेते हुए कहा कि हमें RBI के नियमों के उल्लंघन का खेद है। इस वजह से 6 महीने तक हमारे ग्राहकों को मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। बतौर एमडी मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूं। इसके साथ ही सभी जमाकर्ताओं को ये सुनिश्चित करता हूं कि 6 महीने से पहले हम अपनी कमियों को सुधार लेंगे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.